Akashvani दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
श्रोताओं, आयुर्वेद एक प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति है जिसमें शरीर, मन और आत्मा के बीच संतुलन बनाकर स्वास्थ्य में सुधार किया जाता है। आयुर्वेद में जड़ी बूटियां, मालिश, योग, ध्यान, जीवन शैली, पोषण का महत्व बताया गया है। इनकी विस्तृत जानकारी के लिए आज का Radio Doctor जरूर सुनिएगा। आज हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है Dr. Mahesh Vyas को। आप डीन हैं All India Institute of Ayurveda, Akhil Bharatiya Ayurveda संस्थान, नई दिल्ली में। तो डॉक्टर महेश, बहुत बहुत स्वागत है Akashvani के स्टूडियो में आपका।
नमस्कार, सभी को नमस्कार।
तो मेरा भी स्वीकार करें नमस्कार। मैं शालिनी मित्तल और आज का Radio Doctor बहुत खास इसलिए कि आयुर्वेद के बारे में जो भी जानकारी आप चाहते हैं Dr. Mahesh Vyas से आज आप पा सकते हैं। और आज का विषय जो हमने खास तौर पर रखा है वो है Ayurvedic Wellness Techniques, या आयुर्वेद में जो स्वास्थ्य लाभ की तकनीकें बताई जाती हैं वो कौन कौन सी हैं और ये तकनीक किस तरह से आपके शरीर को फायदा पहुंचाती हैं, पहुंचा सकती हैं, ये सारी जानकारी आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप भी आयुर्वेद से जुड़ी जानकारी और विस्तृत रूप से चाहते हैं कि आपको मिले तो आप जुड़ सकते हैं हमारे कार्यक्रम के साथ। तो सबसे पहले शुरुआत यहीं से करते हैं डॉक्टर साहब कि आयुर्वेदिक की जो वेलनेस टेक्निक्स हैं उसके बारे में तो हम जरूर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपने श्रोताओं के लिए ये जरूर जानना चाहेंगे कि आयुर्वेद, क्योंकि जैसा हमने बोला बहुत प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति और बहुत पुरानी है और भारत में इसकी जड़ें बहुत पुरानी और बहुत मजबूत हैं, तो इसके सिद्धांत क्या हैं?
जी बिल्कुल, आयुर्वेद जो है विश्व की सबसे प्राचीनतम चिकित्सा पद्धति है।
जी। <laughs>
और इसके अगर मुख्य सिद्धांत की बात करें तो आयुर्वेद में कहा गया समदोष समाग्निश्च समधातु मलक्रिया, माने दोष, धातु और मल ये हमेशा सम बने रहें, इसके लिए हमको प्रयत्न करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और ये सम है तो इसका एग्जामिनेशन का तरीका जो है वो आयुर्वेद में कहा गया प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मना स्वस्थ इति विधीयते। अगर आपकी आत्मा प्रसन्न है, मन प्रसन्न है, इंद्रियां प्रसन्न है, अगर किसी व्यक्ति को हम चेहरे से देखें वो एकदम बिल्कुल स्माइलिंग फेस देख रहा, खुश दिख रहा, मीन्स वो स्वस्थ है। और और कई बार व्यक्ति को हम देखते हैं कि उसके चेहरे से ही पता लग जाता है, जैसे फीवर का पेशेंट आता है उसकी आंखों को देख के लग जाता है कि इसकी तबीयत ठीक नहीं है।
जैसे आप। <laughs> हम्म। हम्म। अच्छा।
और कई लोगों का फेस देख के अपने को लग जाता है कि ये एकदम बिल्कुल वेल नहीं है।
अच्छा।
तो आयुर्वेद कहता है कि हमारे शरीर में जो तीन दोष बताए, वात, पित्त और कफ, हमारे यहाँ सात धातुएं बताई है, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र, और तीन मल बताए हैं।
हम्म।
मूत्र पुरीष और स्वेद, ये प्रॉपर अगर इनका फंक्शन है तो व्यक्ति बिल्कुल स्वस्थ रहता है।
हम्म।
तो हमको हमेशा प्रयत्न करना चाहिए कि हमारे दोष, धातु और मल समान मात्रा में रहें, सम स्थिति में रहें, जिससे व्यक्ति स्वस्थ रह सके।
जी, और यही तो उद्देश्य है हमारे इस कार्यक्रम का कि हमारा हर लिसनर स्वस्थ रहे और इस जो ज्ञान के लिए जो आयुर्वेद से संबंधित है और जिस जो हमारे स्वास्थ्य की बात करता है, आपने बहुत अच्छे तरीके से तरीके से इसको बताया। लेकिन बहुत सारे हमारे श्रोता होंगे जो सोच रहे होंगे, उनके अंदर बहुत सारे प्रश्न आ रहे होंगे कि हमें तो ये तकलीफ है, क्या ये भी आयुर्वेद से दूर हो सकती है, क्या इसमें कौन सी तकनीक लगानी चाहिए। ये सारी जानकारी जो है हम चाहेंगे कि आप अगर पूछना चाहें तो जरूर पूछें। हमारी तरफ से हमें जो लगेगा वो प्रश्न हम जरूर करेंगे। तो आप जुड़ना चाहें तो बिल्कुल हमारे फोन लाइंस के जरिए और हमारे मैसेज के जरिए आप जुड़ सकते हैं। और बहुत सारे मैसेजेस भी आ चुके हैं, फोन कॉल पर भी श्रोता वेट कर रहे हैं, तो क्या करें सर, पहले फोन कॉल कि पहले मैसेज?
जी, फोन कॉल ले लीजिए।
पहले फोन कॉल, ठीक है, पहले फोन पे हमारे श्रोता जो वेट कर रहे हैं उनसे बात कर लेते हैं। हेलो, नमस्कार जी।
नमस्कार मैडम,
जी जी नमस्कार, बताएं।
धर्मवीर गांधीनगर दिल्ली से बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब नमस्कार।
जी नमस्कार।
डॉक्टर साहब, आयुर्वेद तो बहुत महा एक समुद्र से भी ज्यादा गहरा है, इसके अंदर इतनी असीम चीजें समाई हुई हैं, एक प्रोग्राम में पूरी नहीं हो सकती। डॉक्टर साहब, जैसे डायबिटीज में आयुर्वेदिक और एलोपैथिक दोनों दवाइयाँ एक साथ ले सकते हैं, पहला सवाल तो मेरा ये है, क्योंकि कई जगह ऐसा होता है कि दोनों दवाइयाँ डॉक्टर साहब बहुत बता देते हैं कि हाँ ले सकते हैं। और दूसरा एक ये है कि खान पान पे भी थोड़ा आप कार्यक्रम में थोड़ा रोशनी डालिएगा, जैसे रात के समय दही, छाछ और जूस वगैरह नहीं लेते, दूध लेते हैं, इसके बारे में बताइएगा क्यों ऐसा, क्यों, इसका क्या कारण है, बादाम छील के ही खाने क्यों चाहिए। और इसके एक चीज साथ में ये बताइए कि मकड़ी के दाने, जिसको हर्पीज जोस्टर बोलते हैं, आयुर्वेदिक में इसका क्या सही इलाज है कि नहीं है इसके लिए, क्योंकि मकड़ी के दाने ऐसे खतरनाक होते हैं कि आदमी को पूरा नसें पूरी हिल, हिल जाती हैं, दो दो साल हो जाते हैं और उनकी नसों में अभी तक दर्द है। ऐसा कुछ आयुर्वेदिक में है कि जो दर्द ही ठीक हो जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद धर्मवीर जी, आपने बहुत सारे प्रश्न कर दिए, लेकिन हम धीरे धीरे इन प्रश्नों को शामिल करते रहेंगे क्योंकि बहुत सारे और श्रोता हैं जो अपनी अपनी समस्याओं के साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो आप रेडियो पर ये कार्यक्रम सुनिए और कार्यक्रम के अंत तक आपको सारी जानकारी कोशिश करेंगे कि आप तक पहुंच जाए। तो डॉक्टर साहब, इनका प्रश्न जो था पहला वाला हम ले लेते हैं।
जी
डायबिटीज में जैसे आयुर्वेदिक और एलोपैथिक क्या दोनों एक साथ ले सकते हैं? और मैं इसको एक्सटेंड कर दूं किसी भी और बीमारी में?
जी जी।
जी बताएं।
आ, सबसे पहले तो मैं इनको बताना चाहूंगा, इनने कहा था कि केवल एक कार्यक्रम से आयुर्वेद को वो नहीं कर सकते, तो मैं उनको बोलना चाहूंगा कि Akashvani की इस पूरी टीम ने Radio Doctor का ये 1000 एपिसोड चल रहा है, मतलब 2021 से है, तो निश्चित रूप से पूरी टीम बधाई की पात्र है।
हम्म। जी हाँ। हम्म। हम्म। Thank you sir.
और इनका जो प्रश्न था डायबिटीज का, देखिए ऐसा है कि जहां तक कोशिश करना चाहिए किसी एक पैथी से हम ट्रीटमेंट करें।
अच्छा।
अगर आप आयुर्वेद में ले रहे हैं तो आयुर्वेद का ट्रीटमेंट लें, अगर आप एलोपैथी में ले रहे हैं तो एलोपैथी का ट्रीटमेंट लें।
हम्म हम्म।
बहुत सारी डिजीज ऐसी है जिसमें एड ऑन इफेक्ट भी हम कर सकते हैं, मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे उदाहरण के रूप में कई बार हम कुछ ऐसी बीमारियां रहती है कि जिसमें हम रिफर कर देते हैं कि इस कंडीशन में आप एलोपैथी के पास जाइए।
हम्म।
कई कंडीशन ऐसी होती है कि जिसमें आयुर्वेद में ही अच्छा ट्रीटमेंट है। तो जब तक डॉक्टर उनको नहीं कहे कि आप साथ में दूसरी मेडिसिन लीजिएगा, तब तक दो व्यक्तियों के पास जाकर के सलाह लेके अपनी इच्छा से कोई भी चीज शुरू नहीं करें, क्योंकि हर एक पैथी डिजीज का ट्रीटमेंट करने में समर्थ है।
हम्म।
इसलिए आपको जिस पैथी पे ज्यादा विश्वास हो उसका ही प्रयोग करें। कि कई बार ड्रग इंटरेक्शन भी होता है कि आपने दो मेडिसिन ली, उनका इंटरेक्शन दोनों टाइप का रहता है कि कई बार हार्मफुल इफेक्ट रहता है और कई बार हेल्पफुल रहता है।
अच्छा। हम्म।
तो इसलिए चिकित्सक की सलाह से आप मेडिसिन लें। आयुर्वेद में भी डायबिटीज का अच्छा इलाज है, बिल्कुल आप डायबिटीज को डाइट से, लाइफ स्टाइल से और मेडिसिन से कंट्रोल करके रख सकते हैं। तो इसलिए मेरा उनसे यही कहना है कि आप चिकित्सक की सलाह के अनुसार ही मेडिसिन लें।
जी जी। और जो इन्होंने बाकी और खान पान की संबंधित बातें की हैं वो जरूर हम इस कार्यक्रम में आगे लेते रहेंगे। हमारे एक श्रोता वेट कर रहे हैं फोन लाइन पर।
जी
हेलो जी नमस्कार।
जी नमस्कार, मैं जयकिशन अग्रवाल साइकिल मार्केट चांदनी चौक से बात कर रहा हूँ।
हाँ जी,
जी
हाँ जी, जय कृष्ण जी।
आपको डॉक्टर साहब को नमस्कार करता हूँ।
जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
<clears throat> मेरे तीन क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये है कि क्या पीलिया का इलाज आयुर्वेदिक में है? नंबर दो, जो आपके यहाँ आयुर्वेदिक में अगर कोई भी दवाई दी जाती है वो नब्बे परसेंट शहद से खानी होती है, चाटनी होती है शहद लगा के, तो क्या शुगर का मरीज जो है वो शहद को इस्तेमाल कर सकता है?
जी।
और तीसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या आयुर्वेद में एंटीबायोटिक भी होता है या एंटीबायोटिक नहीं होता? क्योंकि आप लोग टेस्ट करा के तो दवा देते नहीं है, जैसे एलोपैथिक कहता है टेस्ट करा लो जी, पता चला कि नील आ गया। आप तो सिर्फ नब्ज को देख के सब कुछ बता देते हैं कि भी आपको ये बीमारी है। बस ये मेरे को पूछना है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। जी सर।
तो पहला उनका क्वेश्चन था पीलिया, जिसको अपन जॉन्डिस कहते हैं, और ये तो आयुर्वेद का मुख्य क्षेत्र है।
हाँ जी। हाँ। हम्म हम्म।
आयुर्वेद में इसकी सफलतम चिकित्साएं हैं और कई औषधियां कल्प आयुर्वेद में बता रखे हैं।
हम्म।
तो मेरा उनको यही कहना है कि अगर परिवार में किसी को भी पीलिया अगर है, आप निश्चित रूप से आयुर्वेद चिकित्सक के पास पहुंचे और आयुर्वेद चिकित्सा में इसका बिल्कुल अच्छा इलाज है।
हम्म।
और आयुर्वेद की औषधियां बिल्कुल इसके लिए तो लीवर डिसऑर्डर्स जो होते हैं, एब्डोमिनल डिसऑर्डर्स जो होते हैं, इन सब में तो आयुर्वेद का मैंने ये तो मेन क्षेत्र है कि अपने अग्नि को प्रमुख मानते और आयुर्वेद कहता है रोगा सर्वे भी मंदाग्नो, माने अग्नि का इन्वॉल्वमेंट जहां रहता है।
जी जी।
तो इसलिए पीलिया के लिए आप निश्चित रूप से आयुर्वेद का जो है वो औषधियों का सेवन कर सकते हैं। दूसरा आपका जो क्वेश्चन था,
कि शहद के साथ अक्सर तो शुगर के पेशेंट ले सकते हैं क्या?
जी देखिए, आपका कहना बिल्कुल ठीक है कि भाई जो शुगर के पेशेंट रहते हैं उनको हम शुगर या स्वीट चीजें बंद करवा देते हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से हम जब शुगर के पेशेंट को मेडिसिन देते हैं तो ये शहद के साथ लेना केवल पाउडर के लिए बताते हैं हम अधिकतम। जैसे क्वाथ लेना है तो उसमें शहद का प्रयोग नहीं करते हैं।
हम्म।
बहुत सारी मेडिसिन ऐसी है कि जिनमें शहद की जरूरत ही नहीं रहती, टेबलेट जो लिए उसको पानी के साथ लेते हैं। तो हम डायबिटीज वाले व्यक्ति को प्रायः कोशिश करते हैं कि उनको हम टेबलेट है या जो पाउडर दिया उसको पानी के साथ लें, शहद के साथ लेने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
लेकिन आयुर्वेद में तो कहा गया है अगर शहद शुद्ध हो तो उस शहद को डायबिटीज के व्यक्ति को भी दिया जा सकता है, उससे ब्लड शुगर नहीं बढ़ेगा।
हम्म।
लेकिन मेरा उनको एडवाइस यही है कि जो भी डायबिटीज के व्यक्ति हैं वो शहद के साथ औषधि नहीं लें, आप पानी के साथ ले सकते हैं, डायरेक्ट टेबलेट को ले सकते हैं, क्वाथ हमारे यहाँ डिकॉक्शन है उनका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि आयुर्वेद में बहुत सारी मेडिसिन है। किसी जमाने में यह था कि केवल पाउडर या वो होता था, आजकल तो हमारे पास सभी वेराइटी की मेडिसिन है, तो उन सब का घृत है, बहुत सारी मेडिसिन है, तो उनका प्रयोग किया जा सकता है।
हम्म। जी। जी। सिर्फ आपको डॉक्टर को बताना है कि मुझे ये समस्या है तो वो उस हिसाब से ही आपको देंगे, ये आप कहना चाहते हैं।
जी जी
और एक एंटीबायोटिक की डॉक्टर साहब एक बात कर रहे थे कि क्या एंटीबायोटिक है इसमें आयुर्वेद में?
जी हाँ, उन्होंने कहा था कि एक तो एंटीबायोटिक और दूसरा टेस्ट।
हाँ जी।
देखिए टेस्ट तो हर पैथी में किया जाता है।
हम्म हम्म।
हम डायबिटीज का व्यक्ति आता है, उसको बोलते हैं कि आप आपका ब्लड टेस्ट करवा के आइए, ब्लड शुगर कितनी है, खाना खाने के पहले की कितनी है, खाना खाने के बाद की कितनी है, एच बी वन सी जो थ्री मंथ का देखते हैं वो, और मेडिसिन देने के बाद में वापस उसका टेस्ट करवाते हैं कि उनका लेवल कितना है।
हम्म।
तो आयुर्वेद भी टेस्ट वगैरह सब कुछ करता है और उसी के आधार पर हम जो साइंटिफिक पेपर पब्लिश करते हैं उसका बेस ही वही है, तो इसलिए वो बिल्कुल ठीक है।
हम्म।
तो एक तो आयुर्वेद में भी टेस्ट है और दूसरा एंटीबायोटिक। देखिए ये एंटीबायोटिक एलोपैथी में होता है, हमारे यहाँ इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए अलग अलग मेडिसिन है। तो हम तो पहले ये करते हैं कि आपको व्याधि ही नहीं हो, डिजीज ही नहीं हो, उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट हम इम्यूनिटी के लिए बताते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में च्यवनप्राश दिया जाता है, च्यवनप्राश एक अच्छी इम्यूनिटी बढ़ाता है।
हम्म। हम्म।
हम आंवले का प्रयोग करते हैं करीब करीब नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, इन महीनों में आंवला ताजा मिलता है। अगर एक आंवला रोज लेते हैं तो हमारे शरीर की इम्यूनिटी बहुत अच्छी रहेगी, तो आपको कोई डिजीज की समस्या ही नहीं होगी। तो आयुर्वेद में एंटीबायोटिक के रूप में हम एंटीबायोटिक उसका नाम नहीं देते, और लेकिन रसायन है, कई प्रकार के रसायनों का प्रयोग है, वो सब आयुर्वेद में इम्यूनिटी बढ़ाते हैं, उनका ही प्रयोग किया जाता है।
हम्म। जी, इसीलिए शायद कहा जाता है Ayurveda is a way of life, और इसमें प्रिवेंटिव या प्रिवेंशन पर आप ज्यादा जोर देते हैं। और प्रिवेंशन की बात करेंगे, प्रिवेंटिव क्या टेक्निक्स आप लोग अपनाते हैं उसकी भी बात करेंगे। डॉक्टर साहब मैसेजेस भी बहुत आ गए हैं। सागर लिख रहे हैं हमको, 25 साल के हैं, विजयपुरा कर्नाटका से इन्होंने प्रश्न किया है हमसे कि please suggest some ways for good and deep sleep using Ayurvedic techniques, I am struggling with it.
जी ji जी
तो निद्रा का भी बहुत महत्व है।
बिल्कुल।
और दूसरा इनका क्वेश्चन वही है जो हम, जिस पर हम आज पूरा कार्यक्रम ही कर रहे हैं कि आप बताएं कि फिट एंड हेल्दी कैसे रह सकते हैं और आयुर्वेदिक कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जो हमें फिट एंड हेल्दी रख सकती हैं। जी
तो इनका जो पहला क्वेश्चन है कि भाई नींद जो है, साउंड स्लीप कैसे होना चाहिए।
हाँ जी। हम्म।
आजकल जो स्ट्रेस है, एंजाइटी है, वर्क का प्रेशर है, या कई प्रकार के जो लोगों को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है, उनके कारण नींद डिस्टर्ब रहती है।
हम्म। हम्म हम्म।
और आयुर्वेद में तीन चीजें मुख्य बताई, एक आहार, एक निद्रा और एक व्यायाम।
हम्म।
अगर आपकी नींद ठीक है तो आप दूसरे दिन जो भी आपको काम करना हो बड़े अच्छे से कर सकते हैं। और जिस दिन नींद डिस्टर्ब रही, आपके कितने भी असाइनमेंट हो, आप पूरा हंड्रेड परसेंट आपका नहीं दे पाते हैं।
बिल्कुल सही है।
तो इसलिए अच्छी नींद लेना चाहिए। उसके लिए सबसे बढ़िया आयुर्वेद ने बता रखा है एक तो व्यायाम।
हम्म।
अगर प्रतिदिन आप फिजिकल एक्सरसाइज करेंगे, मॉर्निंग के टाइम पे कुछ व्यायाम कर लीजिए, शाम के टाइम पे कुछ गेम बैडमिंटन वगैरह टीटी जो भी आप खेलते हो, अगर थोड़ा सा वो कर लिया, माने शारीरिक श्रम आपका अगर बराबर हुआ है, रात को आपको नींद बहुत अच्छी आएगी।
हम्म हम्म। जी।
दूसरा, नींद के लिए एक सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो आयुर्वेद बताता है वो कहता है कि विषयेभ्यो निवर्तन्ते तदा स्वपति मानव। माने हम कुछ न कुछ अगर सोचते ही रहेंगे तो नींद नहीं आएगी। हमारा कि कल मैं क्या करूंगा, ये चीज है, इसको मैं कैसे फेस करूंगा, तो ऐसा कुछ न कुछ अगर दिमाग में चलता रहेगा तो नींद नहीं आती है। उसके लिए सबसे अच्छा आयुर्वेद कहता है मेडिटेशन।
अच्छा।
सोते टाइम आप आंख बंद कर लें, दिन भर की जो भी चिंता उन सबको भूल जाएं और अच्छे से मेडिटेशन करें पांच सात मिनट के लिए।
हम्म।
तो मेडिटेशन करने पर आपको बहुत अच्छी नींद आएगी।
हम्म।
और कभी कभी नींद नहीं आना ये व्याधि के रूप में हो जाता है, तो उस कंडीशन में आयुर्वेद में शिरोधारा अलग अलग प्रोसीजर बता रखी जो आज अपना मेन टेक्निक्स के रूप में आज का अपना पूरा शो है।
जी। हम्म, जी हाँ। हाँ।
तो इसमें हमारे यहाँ एक जो मेन टेक्निक अनिद्रा के लिए, इंसोम्निया के लिए, वो है शिरोधारा।
शिरोधारा।
और शिरोधारा चिकित्सालय में आके ही कर सकते हैं।
हम्म
तो उस कंडीशन मतलब ये तो थर्ड स्टेज हो गई कि वहां तक भी अगर नींद नहीं आई तो आप चिकित्सक का परामर्श लें और वो फिर शिरोधारा अगर कहते हैं तो कुछ मेडिसिन और शिरोधारा का प्रयोग करें।
हम्म।
और एक और आयुर्वेद कहता है कि रात को सोते टाइम पे माहिष क्षीरम निद्रा जननानम, जैसे जो भैंस का दूध होता है, अगर रात को सोते टाइम माने खाना खाने के दो घंटे बाद में अगर वो दूध पी के अगर आप सोते हैं तो आपको नींद जरूर आएगी। इसलिए हम जो स्टडी करते हैं बच्चे उनसे बोलते हैं कि आप भैंस वाला दूध मत लीजिए, आप गाय का दूध पीजिए तो आराम से रात में पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आपको नींद आएगी।
अच्छा। हम्म।
तो ये भी नींद लाने के लिए अच्छा है, नींद नहीं आएगी।
अच्छा, तो गाय के दूध से नींद नहीं आएगी और भैंस के दूध से आएगी?
जी जी, वो गुरु और लघु, वो थोड़ा ज्यादा गुरु होता है तो उससे नींद आती है।
अच्छा।
तो जिनको नींद नहीं आती है वो इसका प्रयोग भी कर सकते हैं।
जी, आपने शिरोधारा की बात की डॉक्टर महेश, हम थोड़ा सा एक जानना चाहेंगे कि शिरोधारा अगर कोई लेना चाहता है, ये एक टेक्निक है और बहुत पॉपुलर टेक्निक है, तो इसमें आ, कितने दिन तक उसको लेना होता है तो असर होता है, कुछ इस तरह का होता है, और कितनी अवधि होती है, इसका ड्यूरेशन कितनी देर का होता है?
जी आ, कई बार हमारे पास पेशेंट आते हैं और वो कहते हैं कि सर दो दिन से नींद ही नहीं आई।
हम्म।
कई बार वो बोलते हैं कि रोज रात को बस दो या तीन घंटे नींद आती है, बस उसके बाद खुल जाती, फिर नींद ही नहीं आती है।
हाँ जी।
तो ये कंडीशन थोड़ी सी कहना चाहिए कि उनकी अनिद्रा की कंडीशन ज्यादा है, ऐसे में शिरोधारा जरूरी है।
हम्म।
और शिरोधारा करने के लिए हमारे यहाँ पर अलग अलग डिकॉक्शन है, क्वाथ हैं, क्षीर मतलब दूध की भी शिरोधारा करते हैं, तक्र से शिरोधारा करते हैं, कई प्रकार के डिकॉक्शन से करते हैं।
हम्म।
तो व्याधि के मान से हम डिसाइड करते हैं कि इनको कौन से द्रव्य से शिरोधारा करना है और उनका स्टेटस देखते हैं कि कितनी सिवियरिटी है। अगर व्याधि ज्यादा क्रॉनिक है, ज्यादा अगर दोष आदि बढ़े हुए हैं तो अधिक दिन तक करना पड़ती है, अदरवाइज एक वीक का जो ड्यूरेशन रहता है वो सामान्यतः पर्याप्त रहता है कि उसके बाद में उनकी नींद जो है वो सामान्य अवस्था में आ जाती है।
अच्छा, और एक बार ठीक हो जाती है तो जरूरी नहीं है कि आप फिर लें, मतलब वो सामान्य हो गई।
जी बिल्कुल सामान्य हो गया तो उनको नींद अच्छी आने लग जाती है और फिर हम कुछ डाइट वगैरह उनको बता देते हैं कि इस डाइट का पालन करिए तो आपको बराबर नींद आती रहेगी।
अच्छा अच्छा, जी जी। एक श्रोता वेट कर रहे हैं, समस्या सुन लेते हैं इनकी।
जी
हेलो।
हेलो, नमस्कार शालिनी जी, नमस्कार डॉक्टर साहब।
जी जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
हाँ जी डॉक्टर साहब, ऐसा बचपन में मुझे मेरे दादाजी यूनानी आयुर्वेदिक के ही वैद्य थे, तो मेरे को सारी बॉडी पे बहुत मौके होते थे, तो उन्होंने मेरे को अनार का रस और एक और दवाई भेजी थी, उससे मैं पाँच छह दिन में ठीक हो गई थी।
जी। हम्म। जी।
मेरे को याद नहीं है, अगर आप बता सकते हैं मेरे को कि उसके साथ क्या लिया होगा मैंने, तो क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत लोगों को हो रही है।
जी, आपको कब से प्रॉब्लम थी और उसमें क्या क्या होता था?
नहीं, मेरे को मौके नहीं होते हैं जो मोड़ से हो, हो जाता है, मांस आ जाता है सारा
जी, मस्से,
मस्से मस्से मस्से।
मस्से, <laughs>
अच्छा
बिल्कुल।
सॉरी,
जी जी।
तो जी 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 जी
तो वो सारी बॉडी पे मैं बहुत छोटी थी तब, तो उन्होंने जो मेरे को दवाई गांव से भेजी तो उससे मैं एक हफ्ते में बिल्कुल क्लियर हो गया था।
जी
अरे वाह, क्या बात है।
अभी
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म हम्म
और दो मौके खाली मेरे एक निशानी के तौर पे मेरे गर्दन पे रह गए पीछे।
जी जी जी।
हम्म
तो अगर वो मेरे को अनाब के रस याद है, बाकी नहीं याद कि क्या सौंफ ज्वारिश का मुन्नी क्या दी थी।
तो
और एक मेरा और क्वेश्चन है कि कभी जोड़ों के दर्द के लिए, गाउट के लिए हमारे घर में मजून सरंजा खाते थे, तो अब वो मीठी हो गई है, तो क्या अब भी उसका असर वही रहेगा जो पहले था?
जी जी। हाँ जी। जी। हम्म हम्म। जो आपका पहला प्रश्न था मस्से वाला, कई बार जो है ना पूरी स्किन पे, कई बार चेहरे पे, कई बार जो है वो शरीर के अलग अलग भागों में छोटे छोटे से दाने जैसे निकल जाते हैं और उनके लिए ये एक स्किन का विकार है और इसके लिए आयुर्वेद में कई प्रकार की चिकित्सा है।
हम्म
और पहले तो जैसे कि आपने बताया कि हम सात दिन तक वो दवाई लगे उसके बाद बिल्कुल ठीक हो गया। अभी तो हमारे पास में जो है वो अग्निकर्म की विधि है कि आप एक सिटिंग में आप अगर चिकित्सालय आए तो मैक्सिमम टू टू थ्री मिनट का समय लगता है और हम उसको रिमूव कर देते हैं। तो ये तो अभी और अच्छी टेक्निक आ चुकी है और उसके बाद में वापस होते भी नहीं है, तो इसको हम हमारे यहाँ जो है अग्निकर्म कहते हैं।
हम्म
तो अग्निकर्म की विधि है और आयुर्वेद में कई द्रव्य हैं कि जिनका उनके ऊपर लगाने से भी वो जो है समाप्त हो जाते हैं। तो इसलिए एग्जैक्ट मैं ये नहीं बता सकता कि उनने आपको क्या द्रव्य दिया होगा अनार के रस के साथ में, क्योंकि कई औषधियां मतलब एक एक व्याधि के लिए सैकड़ों द्रव्य बता रखे हैं कि जिनका हम प्रयोग कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो मेरा तो आपको यही एडवाइस है कि अगर आपको समय हो, आप कभी भी भारत सरकार का अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान है उसमें आइए, मैक्सिमम टू टू फाइव मिनट लगेंगे और हम उसको अग्निकर्म करके निकाल देंगे।
हम्म हम्म। हम्म। जी जी। और जोड़ों का दर्द के बारे में एक इन्होंने एक बताया था, तो उसका क्या है डॉक्टर साहब कि अब वो मीठी हो गई है, अ, लेकिन उसका ये चाह रही हैं कि पता करना कि क्या वही इफेक्टिवनेस है उसकी।
जी देखिए, जो दवाई रहती है उनका प्रयोग करने का समय रहता है कि उतने समय के बाद में अगर उसका प्रयोग कर रहे हैं तो फिर वो काम नहीं करती है, तो इसलिए इसको अपन बोलते हैं ड्रग एक्सपायर जैसे हो जाती है।
अच्छा। हम्म
तो इसलिए जोड़ों के दर्द की काफी मेडिसिन है और आजकल जोड़ों का दर्द कई लोगों का वेट ज्यादा होता है उसके कारण होता है।
हम्म
अगर ये थोड़ा सा अगर वेट बढ़ा हो तो अपना वेट कम कर लें।
हम्म
कुछ चीजें खाने के कारण, जैसे रात के टाइम दही ले लिया तो भी वो हो जाता है।
हम्म
बारिश का मौसम है, बादल हो रहे हैं, उस समय अगर बाहर निकले और भीग गए तो भी जोड़ों का दर्द बढ़ जाता है। खट्टी चीजें जितनी भी है वो लेने से जोड़ों का दर्द बढ़ जाता है। तो पहले तो इन खान पान का ध्यान रख लें और आयुर्वेद में कुछ मेडिसिन है, ऑयल्स का उपयोग है, तो उनका प्रयोग अगर ये करेंगे बिल्कुल स्वस्थ रह सकते हैं। तो मेरा तो उनको यही कहना है कि कोई भी औषधि अपने मन से लेने के बजाय आप चिकित्सालय में आए, चिकित्सक का परामर्श लें और हम जो मेडिसिन वहां से दें या आपको एडवाइस करें उसका आप प्रयोग करें।
जी। तो हमारे श्रोता जो हैं वो बहुत सारी समस्याओं के साथ हमारे इस कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं। जबकि टॉपिक हमारा ये है कि आज हम चाह रहे थे कि आयुर्वेदिक टेक्निक्स पर ही ज़्यादा बात करें, लेकिन कोशिश करेंगे कि वो भी हमारा छूटे नहीं। बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे अपने श्रोताओं को कि वो इतनी बड़ी संख्या में हमारे साथ जुड़ रहे हैं। फोन पर भी, मैसेज के माध्यम से भी हम कोशिश करेंगे सबको शामिल करें, पर जितने हम कर पा रहे हैं आप जरूर कार्यक्रम में बने रहिए और सुनते रहिए, क्योंकि जानकारी बहुत लाभकारी रहेगी आपके लिए। डॉक्टर साहब, हमें ये एक मैसेज आया है, लिखने वाले हैं पवन, उम्र है थर्टी वन ईयर, सोनभद्र में रहते हैं। आप दोनों को मेरा नमस्कार। मेरे दो प्रश्न हैं। घुटनों का ग्रीस या लिक्विड बढ़ाने के लिए क्या औषधि होती है आयुर्वेदिक उसमें? साथ में मैं टेक्निक भी जानना चाहूंगी, आप जैसे बता रहे हैं। और बाल इनके बहुत तेजी से झड़ रहे हैं, उसके लिए भी कोई उपाय बताएं। और मैं अभी अविवाहित हूँ, ये भी बताया इन्होंने।
जी देखिए, ऐसा है कि घुटनों का दर्द जो है ना वो अपनी लाइफ स्टाइल के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर वो प्रतिदिन व्यायाम करते रहें, केवल एक ही जगह पर बैठे हैं तो उसके कारण होता।
जी। हम्म।
तो मेरा उनको कहना है कि एक तो एक्सरसाइज करते रहें और घुटनों में अगर उनको कई बार जो है ना खड़े होते हैं या बैठते हैं तब कटकट की आवाज आती है, तो समझ लीजिए कि उनके इसमें जो है ना स्नेह की कमी हो गई है। तो वैसी अवस्था में हम जानू बस्ती करवाते हैं।
अच्छा।
तो आयुर्वेद में जानू बस्ती की टेक्निक माने एक्सटर्नल मेडिसिन है, इसमें ये नहीं है। तो उसमें जो नी का एरिया है उसके ऊपर हम एक रिंग के माध्यम से उसमें कुछ ऑयल का प्रयोग करते हैं और कुछ समय तक ऑयल उसमें भरा रहता है।
हम्म। हम्म।
तो मैं इनको भी ये कहना चाहूंगा कि अगर इनको ये है तो आप चिकित्सालय में आए, चिकित्सक का परामर्श लें और उसके लिए हम जानू बस्ती का प्रयोग करेंगे और उससे उनको ठीक हो सकते हैं। अपने मन से कोई भी मेडिसिन नहीं लें।
रिलीफ मिल जाएगा। जी जी। और दूसरा इन्होंने एक चीज और पूछी थी डॉक्टर साहब कि आ, बाल झड़ रहे हैं, इसके बारे में भी कोई ऐसी टेक्निक है आपके आयुर्वेद में?
जी देखिए, अभी इनने कहा कि जैसे इनकी अभी शादी नहीं हुई है, मीन्स इनकी अभी उम्र बहुत ज्यादा नहीं होगी।
हम्म थर्टी वन लिखा है उन्होंने।
जी, थर्टी वन ईयर्स के हैं।
हाँ जी।
तो इसमें मुख्य कारण जो रहता है बाल झड़ने का, एक तो गर्म चीजों का ज्यादा प्रयोग करना, गर्म चीजों में रेड चिली है, ज्यादा स्पाइसी खाना है, पिकल्स का बहुत उपयोग करना है, साल्ट का उपयोग बहुत करना है। तो मैं इनको कहना चाहूंगा एक तो नमक का उपयोग कम करें, अचार का उपयोग कम करें, गर्म चीजें कम खाएं, तो इससे बाल झड़ना बंद होंगे।
हम्म
और आयुर्वेद जो है वो कहता है कि एक तो आंवला का प्रयोग करें।
हम्म
आप आंवला करेंगे तो आंवला शीतवीर्य है और आंवला हेयर्स के लिए, बालों के लिए बहुत अच्छा है, तो वो झड़ना रोकेगा और बालों की ओर ग्रोथ बढ़ाएगा। और साथ में थोड़ा सा डाइट का पूरा ध्यान रखें, मतलब शरीर को अगर न्यूट्रिशन बराबर मिल रहा है, बराबर ऋतुफल का अगर हम सेवन कर रहे हैं, तो ये कहीं डिफिशियंसी जो होती है ना, उसके कारण ये लक्षण उत्पन्न होते हैं। तो मेरा ये कहना है ऋतुफल का सेवन करें और डाइट का ध्यान रखें, नमक आदि का प्रयोग कम करें, चाय काफी बिल्कुल कम लें। अगर वो किसी प्रकार का टोबैको या वो लेते हैं तो वो बिल्कुल बंद कर दें, तो निश्चित रूप से इससे उनको निजात मिलेगी।
मतलब खान पान और लाइफस्टाइल इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है।
बहुत महत्वपूर्ण है
जी, बहुत सारे मैसेज आ चुके हैं। डॉक्टर साहब यशपाल जी हमें लिख रहे हैं द्वारका से, दिल्ली से, कि नमस्कार टू my favourite दोस्त शालिनी मैम एंड डॉक्टर साहब, very nice topic, please advise on Ayurvedic detox and Ayurvedic face massage.
जी। देखिए, आयुर्वेद में डिटॉक्स करने का मतलब ये होता है, डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब होता है कि हमारे शरीर में जो हम डाइट वगैरह लेते हैं, कई प्रकार के पेस्टिसाइड उसमें प्रयोग करते हैं, कई प्रकार के जो आजकल एग्रीकल्चर है उसमें कई प्रकार के यूरिया और उन सब का यूज करते हैं, तो इनके कारण शरीर में कई प्रकार के विष रहते हैं।
Hmm hmm
तो उन टॉक्सिन को दूर करने के लिए आयुर्वेद में प्यूरिफिकेशन मेथड है और उस मेथड को हम बोलते हैं पंचकर्म। पंचकर्म के माध्यम से, और आयुर्वेद तो यहाँ तक कहता है कि स्वस्थ व्यक्ति भी, ये कंडीशन तो वो है कि कुछ ना कुछ अपने को डिजीज प्रारंभ हो जाती है तब हम पंचकर्म करवाने आते हैं, लेकिन आयुर्वेद कहता है कि स्वस्थ रहते हुए भी साल में तीन चीजें, एक तो ये जो अभी समय चल रहा है शरद ऋतु, ये सबसे अच्छा समय है विरेचन का, पित्त का निर्हरण करने का।
hmm hmm
वसंत ऋतु जब प्रारंभ होती है फरवरी मार्च में, वो सबसे अच्छा समय रहता है कफ को दूर करने का, वमन करने का। और बारिश का मौसम जो है वो वात का शमन करने के लिए बस्ती का। तो नियमित रूप से अगर हम वमन, विरेचन और बस्ती शरद ऋतु में, वसंत ऋतु में और वर्षा ऋतु में, इनमें अगर इनका प्रयोग करते रहें तो हम पूर्णतया स्वस्थ रहेंगे, हमको कोई व्याधि नहीं होगी, क्योंकि व्याधि उत्पन्न वात, पित्त और कफ करते हैं।
hmm
तो ये करने के लिए एक तो अपने को चिकित्सक के पास जाना पड़ेगा चिकित्सालय में, तब हम कर सकते हैं। बाकी वमन और विरेचन में कई बार क्या होता है कि कॉन्स्टिपेशन आदि है तो हम परगेटिव कुछ न कुछ लेते रहते हैं। तो अपनी इच्छा से कुछ भी लेने के बजाय चिकित्सक की सलाह लेकर के किस सीजन में वमन कराना है, किस में विरेचन कराना है और कब बस्ती का प्रयोग करना है, अगर इसका प्रयोग करेंगे तो व्यक्ति बिल्कुल स्वस्थ रहेगा।
जी और यही बात हमें पूछी भी है हमारे एक श्रोता ने, पंचकर्म के अंतर्गत विरेचन टेक्निक द्वारा पेट की कौन-कौन सी समस्याएं दूर होती हैं और इसको करवाने से कोई दिक्कत तो नहीं होती है, क्या ये सुरक्षित है? मनोहर लाल गांधी जी ने लिखा है चाणक्य चौक गाजियाबाद से। तो आप यही अभी बता रहे थे, तो लगभग यही प्रश्न है, तो उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया।
जी बिल्कुल। तो जी जी
और एक और हमारे पास हमारे एक श्रोता वेट कर रहे हैं, पहले उनको सुन लेते हैं, मैसेजेस तो बहुत हैं।
जी
हेलो हेलो जी, नमस्ते।
हेलो नमस्ते मैम। नमस्ते सर।
नमस्ते।
मैम मैं मेरठ से गीता बात कर रही, गाँव बहादुरपुर से।
जी गीता जी, प्रश्न करें। हाँ जी, हाँ जी।
मेरा क्वेश्चन ये है, एक तो मतलब जैसे मुझे नींद कम आ रही है आजकल और उसकी वजह से मेरे सिर में दर्द बहुत है, जैसे साइडों में,
नींद का तो डॉक्टर साहब ने बताया।
जी।
हाँ, सिर में दर्द रहता है।
कान के बराबरों में, और इतना दर्द है मैम कि उसकी वजह से फिर मुझे और भी ढंग से नींद नहीं आ पा रही है।
जी जी जी।
एक तो इसके बारे में मुझे जानना था, और दूसरी बात और एक ये जानना था कि जैसे कि मेरे पेट पे जैसे प्रेगनेंसी के दौरान निशान से हो जावे
जी
हम्म
वो बहुत ज्यादा हो गए, तो मैं जानना चाहूँ अगर मुझे इसके बारे में कोई उपचार मिल जाए।
बिल्कुल। देखिए, जो आपने सेकंड क्वेश्चन किया था प्रेगनेंसी वाला,
जी।
हम्म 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 हम्म
प्रेगनेंसी के बाद में जो बर्थ मार्क्स हो जाते हैं तो उसके लिए बिल्कुल आयुर्वेद चिकित्सालय में आए, कई प्रकार के लेप हैं, उनका प्रयोग करने से वो जो आपके मार्क्स हैं वो कम हो सकते हैं। और पहला आपका क्वेश्चन निद्रा का था। देखिए, नींद अगर नहीं आएगी तो हेडेक होगा ही, तो आप बिल्कुल प्रयास करें कि आपको नींद अच्छी आए और उसके लिए बिल्कुल पीस ऑफ माइंड चाहिए। आप किसी प्रकार का स्ट्रेस नहीं लें, गुस्सा कम करें। अगर आप क्रोध करते हैं, चिड़चिड़ापन रहेगा तो भी नींद नहीं आएगी। खाने पीने में ध्यान रखें, तो अपनी डाइट को संतुलित रखें। कुछ अगर आपको रात को सोते टाइम कई बार जैसे बिस्तर पे दो घंटे तक आप सोए रहे तब तक भी नींद नहीं आती है, तो थोड़ा सा मेडिटेशन करें, तो नींद अगर अच्छी आएगी तो आपको सर दर्द बिल्कुल नहीं होगा। और ये सब करने के बाद भी नहीं होता है तो एक बार आप चिकित्सक के पास आएं, हम उसके लिए आपको औषधि जरूर बताएंगे।
जी, और शिरोधारा भी डॉक्टर साहब ने बताया था कि इसके लिए हेल्प कर सकती है।
शिरोधारा इसके लिए टेक्निक बिल्कुल जी
एक और श्रोता है लाइन पर। हेलो
जी, मेरा नाम फारूक अहमद है, मैं जम्मू कश्मीर श्रीनगर से बात कर रहा हूँ।
जी जी फारूक जी बताएं।
आ, मैंने आज आपका प्रोग्राम पहली दफा सुना और मुझे लगा कि मेरे संबंधित आज टॉपिक है, इसलिए मैं आज आपके साथ कुछ अपने सवाल शेयर करना चाहता हूँ।
जी
बहुत अच्छा किया फारूक जी, और इसी तरह से आप रोज अब सुनिए हमारे कार्यक्रम को, डेली ये कार्यक्रम आता है तीन से चार बजे, और अच्छा है आप इस फैमिली के साथ जुड़ गए।
बिल्कुल हाँ, ऑनलाइन आप तो हर रोज, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
जी
तो मेरा पहला प्रश्न ये है कि मेरी नाक में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, खासकर सर्दियों में।
हम्म हम्म
जो ही सर्दी आ जाती है फिर हमें उस दौरान ज्यादातर वो ड्रॉप्स डालना पड़ता है, तब हमारी नाक खुली रहती है। नहीं तो अगर थोड़ी बहुत बारिश हो जाती है या मौसम ठंडा पड़ जाता है तो हमारी नाक बिल्कुल बंद हो जाती है।
हम्म
कई लोगों ने कहा था कि आप इसके लिए सर्जरी करवाओ, लेकिन फिर मुझे किसी ने मशवरा दिया कि आप आयुर्वेदिक का कोई इसका इलाज अपना लो तो आपका ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसलिए मैं डॉक्टर साहब की इस मामले में सलाह चाहता हूँ।
बहुत बढ़िया, चलिए।
और दूसरा जो मेरा प्रश्न है वो ये है कि काफी देर तक मुझे नींद नहीं आती, तकरीबन एक बजे के बाद रात को मैं सो पाता हूँ और फिर सुबह सवेरे मुझे जल्दी उठना पड़ता है, तो इस वजह से मेरा दिन पूरा खराब जाता है।
हम्म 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 ठीक है फारूक जी, नींद के संबंधित तो अभी डॉक्टर साहब बता रहे थे, शायद आप फोन कॉल लगा रहे थे, नहीं पता चला आपको, तो डॉक्टर साहब से हम कहेंगे जरूर वो रिपीट कर दें। लेकिन ये नाक बंद होने वाली जो समस्या डॉक्टर साहब और कफ कोल्ड, मुझे लगता है मिली जुली होगी, क्योंकि बहुत सारे श्रोताओं ने कफ कोल्ड की समस्या के बारे में भी हमें लिखा है। तो पहले ये जवाब दे दें, मैं उनके नाम पढ़ दूंगी बाद में।
बिल्कुल, देखिए प्राय कई लोगों को जो है बचपन से ही ये रहता है कि बार बार थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ, कभी पानी में बारिश में भीग गए या कभी ठंडी हवा लग गई तो उनको स्नीजिंग, छींके आना शुरू होता है और उनको जो है वो सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है, जिसको अपन कहते हैं वो सर्दी उनको हो गई।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म
तो इससे बचने के लिए सबसे पहले तो एकदम बारिश अगर हो रही है तो भीगे नहीं, और ख़ास तौर से गुनगुना पानी, जैसे गर्म पानी है, अगर उस समय गर्म पानी पिए।
हम्म।
और आयुर्वेद में एक ऑयल आता है जिसको अपन बोलते हैं अणु तेल। अणु तेल सामान्य व्यक्ति भी प्रयोग कर सकता है। और हमने तो स्वास्थ्य रक्षा किट बनाई थी अखिल भारतीय All India Institute of Ayurveda ने, और सभी व्यक्तियों के लिए हमने उसको डिस्ट्रीब्यूट किया था कि उसका प्रयोग कर सकते हो।
हम्म।
तो विशेषकर सर्दी के मौसम में, सर्दी के मौसम में अगर नाक में एक दो बूंद हम अणु तेल का डालें, और प्राय अणु तेल तो एक मेडिसिन है, अगर घर पे वो नहीं हो तो आप खास तौर से सरसों का तेल अगर हो, तिल का तेल अगर हो, तो उस तेल को केवल लास्ट फिंगर जो है उसको टच करके और थोड़ा सा नोज में लगा लें बस, तो आपको सर्दी भी नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
और सर्दी अगर है तो नींद नहीं आती है, क्योंकि सांस लेने में तकलीफ होती है, तो एक तो सर्दी का ध्यान रखें। और नींद अगर नहीं आती तो हमारे यहाँ आयुर्वेद में सबसे अच्छी टेक्निक है शिरोधारा, और श्रीनगर में भी आयुर्वेदिक चिकित्सालय हैं, तो वहाँ सेंटर पे जाकर के भी शिरोधारा आदि करवा सकते हैं। और साथ में अगर नींद के कारण कई बार क्या चाय दिन भर में अगर ज़्यादा पीते हैं उसके कारण भी होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, एंग्जाइटी रहती है, तो उन चीज़ों को नहीं लें, गुस्सा आदि नहीं करें, शांत रहें। और आहार में, डाइट में अगर घी का प्रयोग करते हैं, दूध का प्रयोग करते हैं तो नींद अच्छी आती है।
हम्म।
माने गुरु पदार्थ, जो मीठे पदार्थ रहते हैं ना, अगर आपको ब्लड शुगर नहीं है, डायबिटीज नहीं है, तो आप स्वीट का उपयोग करिए भोजन में, जैसे कुछ भी मिष्ठान बनाया है तो वो चीजें भी आपको हेल्पफुल रहती है, मतलब डाइट भी हेल्प करती है नींद के लिए।
हम्म। जी।
पर ये सब चीजों के लिए एक बार चिकित्सक को बता के उनकी सलाह लेकर के फिर शुरू करें।
जी जी। अ, इसी तरह से जो मैंने बताया कि कफ कोल्ड से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं डॉक्टर साहब, तो लगभग इसी तरह का है, है इसमें, जैसे आपने बताया खान पान में बदलाव, या कोई ऐसी एक और तकनीक आप बता सकते हैं, जैसे भारती ने लिखा है बेंगलोर से, I have cough and cold from past one week और I am drinking hot water also. आपने बताया गर्म पानी पीना, मेडिसिन भी ले लिए है, पर कफ नहीं जा रहा है और मैं इसी कारण सो भी नहीं पा रही हूँ। तो इनका वो जो गर्म पानी वाली तो ये अपना चुकी हैं, पर आपने कुछ दवाइयां भी बताई या वो एक अणु तेल वाला बताया।
जी बिल्कुल, अणु तेल है। इनको एक्चुअली दो चीजें हैं, इनको कफ भी है और कोल्ड भी है।
जी। हम्म हम्म।
तो कफ अगर बढ़ा हुआ है तो गर्म पानी बहुत अच्छा काम करेगा, साथ में उसमें थोड़ा सा नमक डाल करके अगर ये गरारे करें तो कफ से इनको राहत मिलेगी।
अच्छा।
और ये तेल का प्रयोग तो कर ही सकते हैं। साथ में मेरा इनसे कहना है कि ठंडी चीजें, मतलब जिनका स्वभाव शीत होता है, उन चीजों का प्रयोग कम करें। जैसे कई बार हम फ्रिज में रखी हुई कोई चीज ले लेते हैं तो उसके कारण तुरंत कफ को, तो कफ कोल्ड वाले व्यक्तियों को जिनको सर्दी है, खांसी है, उनको ठंडी चीजों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। माने जिन चीजों को हम गर्मी के मौसम में यूज करते हैं उनका स्वभाव शीत रहता है, और जिन चीजों का अपन सर्दी के मौसम में खाते पीते हैं वो उष्ण गुण वाली रहती हैं। तो शीत गुण वाली चीजों का प्रयोग ये कम करें। जैसे आइसक्रीम है, कोल्ड कॉफी है, फ्रिज में रखी हुई कोई भी चीजें, इनका प्रयोग नहीं करें।
हम्म। हम्म।
इनकी जगह आप जो है वो गर्म चीजों का प्रयोग करें तो उनके लिए अच्छा है।
जी, हमारे एक श्रोता हैं डॉक्टर साहब, उन्होंने सिर्फ एक अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है और जानना चाहते हैं सही कर रहे हैं कि नहीं। श्याम मित्तल जी हैं, 74 इयर्स, रोहिणी में रहते हैं। इन्होंने लिखा है कि डायबिटीज में रोटी को नरम करने के लिए मैं आटे में खपली नाम का वीट मिक्स करता हूँ, इससे मेरी इंसुलिन मात्रा कम हुई है, तो क्या ये ठीक है, कहीं से साइंटिफिक है?
देखिए, हम तो हमेशा ही कहते हैं कि केवल गेहूं की रोटी लेने के बजाय उनको मिक्स ग्रेन जो रहते हैं, जैसे जौ है उसको थोड़ा सा उसमें ले लें, बाजरा है, ज्वार है, चना है, इनको मिक्स करके लें।
हम्म।
तो केवल गेहूं के बजाय आप अगर दूसरे ग्रेन को, रागी का उपयोग कर सकते हैं।
हम्म।
तो उसी प्रकार से अगर ये लेने से इनको अगर लाभ मिल रहा है, इंसुलिन की क्वांटिटी कम हो गई है, तो निश्चित रूप से आप इनको प्रयोग कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
इसमें बुराई नहीं है, ये अच्छा ही है, है ना?
बिल्कुल, हम तो केवल डाइट के द्वारा भी डायबिटीज को कंट्रोल करते हैं कि आप डाइट को ऐसा चेंज कर दीजिए।
हम्म।
अगर स्टार्टिंग में जिनने मेडिसिन लेना शुरू नहीं किया हो, फर्स्ट बार जिनको देखा है कि डायबिटीज ब्लड शुगर थोड़ा बढ़ा हुआ है, तो डाइट से ही कंट्रोल कर सकते हैं।
जी, बीपी के लिए भी बहुत सारे प्रश्न आ चुके हैं डॉक्टर साहब कि बीपी को कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाए।
जी
नाम मैं बाद में पढ़ दूंगी, तो बता दीजिए।
जी जी देखिए, ब्लड प्रेशर भी आजकल बहुत समस्या है और कई लोगों को थोड़ा सा भी कुछ होता है, स्ट्रेस होता है, एंजाइटी होती है, तो पल्पिटेशन बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर काफी हाई हो जाता है।
हम्म।
तो इसके लिए सबसे अच्छा तो एक खान पान में साल्ट का उपयोग थोड़ा कम करें। जो लोग नमक का उपयोग ज्यादा करते हैं ना, कई बार हम पूछते हैं उनसे कि आप नमक ज्यादा लेते हैं, तो बोलते हैं नहीं नमक तो मैं सामान्य लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
फिर उनसे अगर सुबह से शाम तक पूछें तो बोले सुबह कोई फ्रूट्स लेता हूँ, उसके ऊपर थोड़ा सा साल्ट डाल लेते हैं। कभी खीरा या ककड़ी लिया, उसके ऊपर कुछ साल्ट डाल लिया। दिन में शाम के टाइम पे थोड़ा सा कुछ चिप्स ले लिया।
हम्म। हम्म।
अगर कभी कुछ जो फास्ट फूड वगैरह लेते हैं, पिज्जा की जो स्लाइड लेते हैं उसमें जितना नमक रहता है, तो व्यक्तियों को दिन भर में अगर हम काउंट करें तो उनका साल्ट की क्वांटिटी बहुत ज्यादा हो जाती है।
हम्म।
तो जिनको भी ब्लड प्रेशर है उनको मैं कहना चाहूंगा ऊपर से नमक ले ही नहीं, जो खाने में डाल रखा बस उतना ही नमक का प्रयोग करें।
हम्म।
फ्रूट्स का उपयोग करें, जैसे अनार जो है वो हृदय के लिए बहुत बढ़िया है।
अच्छा।
तो जिनको भी ब्लड प्रेशर है वो दिन में अनार का जूस ले लें या अनार के दाने जो है उनका प्रयोग कर सकते हैं। फ्रूट्स जो है जैसे पपीता है, इनको कॉन्स्टिपेशन नहीं रहना चाहिए। जब भी थोड़ा कॉन्स्टिपेशन रहा, हेडेक शुरू हुआ, समझ लो कि उनका ब्लड प्रेशर बढ़ गया है। तो वो डाइट ऐसी लें कि जो कॉन्स्टिपेशन नहीं बढ़ाती हो, जैसे मैदे में भी डीप फ्राई की हुई जो चीजें हैं, कचौरी, समोसा, ये चीजों का उपयोग बिल्कुल कम करें।
हम्म।
सिंपल खाना घर का लें, फ्रूट्स का उपयोग करते रहें और उसके बाद भी ऐसा है एक बार चिकित्सक को जरूर बताएं, आपके हृदय की जांच करवाएं, वो फिर एडवाइस करेंगे अगर कोई मेडिसिन देना है तो।
हम्म। जी बिल्कुल सही। एक श्रोता वेट कर रहे हैं।
हेलो,
अपनी समस्या। जी जी आइए बताइए।
हाँ, जितेंद्र जयपुर से।
हाँ जी जी जितेंद्र जी।
अच्छा सर, जैसे एलोपैथिक में हर एक डिपार्टमेंट होता है, जनरल मेडिसिन का, हार्ट का अलग और स्किन का अलग, तो ऐसा क्या आयुर्वेदिक में है और नहीं है तो इसके पीछे रीजन क्या है?
नमस्कार जी।
पहला प्रश्न तो ये है।
जी
और लीवर को ठीक रखने के लिए क्या क्या चीज खाना चाहिए आयुर्वेदिक के हिसाब से?
जी जी। तो आपके दो क्वेश्चन थे। पहला तो कि क्या आयुर्वेद में अलग अलग डिपार्टमेंट हैं। देखिए, आयुर्वेद आज से पांच हजार साल से भी ज्यादा पुरानी चिकित्सा पद्धति है और जब वो प्रारंभ हुआ था तो एट ब्रांच के साथ प्रारंभ हुआ था। मैंने शुरुआती आयुर्वेद की आठ ब्रांचों से हुई थी और आज अगर देखें तो ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में हमारे पास बयालीस डिफरेंट स्पेशलिटी है। अलग अलग सबकी अलग अलग ओपीडी, कैंसर की अलग ओपीडी है, अर्थराइटिस की अलग ओपीडी है, सबकी। तो इसलिए आयुर्वेद में अलग अलग ब्रांचेस है, अलग अलग डिपार्टमेंट है और पूरा उस पर शोध होता है और बराबर ट्रीटमेंट होता है। तो पहला क्वेश्चन तो आपका ये था।
हम्म
दूसरा क्वेश्चन आपका जो था उसमें आपने लीवर का बोला।
लिवर। हम्म
आयुर्वेद में लीवर का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। तो लीवर में एक्चुअली क्या कई प्रकार की व्याधियां होती हैं कि भाई आपका एसजीओटी बढ़ा हुआ है या एसजीपीटी बढ़ा हुआ है, जिसको आप सामान्य रूप से बोलते हैं पीलिया अगर हो गया है, या अलग अलग व्याधि है। तो लीवर में सभी प्रकार की जो व्याधियां होती है उनका आयुर्वेद में अच्छा ट्रीटमेंट है। तो मैं आपको कहना चाहूंगा, जयपुर में भी national institute of Ayurveda Bharat सरकार का बना हुआ है, आप वहां जाकर के बता सकते हैं। कभी आप दिल्ली आए, अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान में आइए, हमारे यहाँ लीवर के लिए स्पेशल ओपीडी है। तो जो भी आपकी जांच है उनको साथ लेके आइए, उसके मान से हम आपका बिल्कुल सफल ट्रीटमेंट करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Radio Doctor. Radio Doctor में बात कर रहे हैं आयुर्वेदिक टेक्निक्स पर और प्रोफेसर Dr. Mahesh Vyas हमारे साथ हैं। और डॉक्टर साहब, सोनू दिल्ली से लिख रहे हैं चांदनी चौक से कि क्या आयुर्वेदिक कोई सर्वाइकल के इलाज के लिए भी कोई ऐसी चीज है कि जो आयुर्वेद में है जो हमें फायदा दे सके?
जी, आजकल क्या है कि हमारी लाइफ स्टाइल के कारण सर्वाइकल के बहुत केस आते हैं, बहुत पेशेंट आते हैं और उसका मेन कारण एक तो ट्रेवलिंग जो रहती है ना, ट्रेवलिंग के कारण मतलब प्रॉपर जितना स्लीपिंग होना चाहिए, जितनी नींद होना चाहिए वो नहीं हो पाती है।
हम्म हम्म
हमारे कुछ काम उस टाइप के अगर रहें कि जो खड़े रह करके चलने फिरने के काम ज़्यादा हैं, तो उन चीज़ों में थोड़ा सा रेस्ट प्रॉपर लेना चाहिए। और इसके लिए आयुर्वेद में टेक्निक है अभ्यंग की।
हम्म
तो आयुर्वेद में कई प्रकार के ऑयल्स रहते हैं अलग अलग, जैसे बैक पेन है, नी पेन है, सर्वाइकल का पेन है, तो इन सब के लिए अलग अलग ऑयल हैं। उस ऑयल की हल्के हाथ से मसाज करते हैं, क्योंकि आयुर्वेद में अभ्यंग एक टेक्निक या थेरेपी है।
हम्म
और आयुर्वेद तो यहाँ तक कहता है अभ्यंगम आचरेत नित्यम, रोज अभ्यंग करना चाहिए। और पहले हमारी दिनचर्या में था कि हम स्नान से पहले अभ्यंग करते थे और अभ्यंग से पूर्व हम थोड़ा सा अभ्यंग करते थे ऑयल के साथ में, तो ना तो स्किन वाली कोई प्रॉब्लम होती थी।
हम्म
और ये जो सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, इसमें आयुर्वेद के मान से जो मेन दोष इन्वॉल्व होता है वो है वात दोष, और वात दोष की सबसे अच्छी चिकित्सा जो है वो अभ्यंग है।
तो सर्वाइकल वालों को अब तो चिकित्सालय में जितने भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल हैं वहां पर पंचकर्म सेंटर में अभ्यंग की पूरी व्यवस्था रहती है। तो मेरा उनसे यही कहना है, आप चिकित्सालय जाएं, चिकित्सक को बताएं और उनको बताने के बाद में वो जो डिसाइड करेंगे उस आयल से वो अभ्यंग आपका करेंगे और, और औषधि देंगे, तो बिल्कुल सर्वाइकल से आपको निजात मिलेगा।
और अपने से भी कर सकते हैं फिर बाद में इसको, जैसा आप कह रहे हैं कि पहले किया जाता था, घर पे भी कर सकते हैं।
एक बार जी जी वो टेक्निक बता देंगे, उसको आप घर पे भी कर सकते हैं। बिल्कुल।
हमारे श्रोता फोन लाइन पर वेट कर रहे हैं। हेलो जी जी बताएं।
हेलो। हाँ जी हाँ जी मैम, डॉक्टर साहब नमस्कार। मैं फरीदाबाद से बोल रही हूँ, मेरा नाम मधु गुप्ता है, मैं फिफ्टी फाइव ईयर्स की हूँ।
नमस्कार जी।
जी
जी
सर मेरे को है ना थोड़ी डायबिटिक की ये प्रॉब्लम आती है कि मेरा फास्टिंग और पोस्ट वाला सही आता है, वन टेन अराउंड, वो वन फोर्टी फाइव।
हम्म
देखिए H B A one C है वो थोड़ा सा ज़्यादा आता है, कभी six point seven, six point five.
हम्म जी
मैं डाइटिशियन से भी मिली थी तो उन्होंने मेरे फ्रूट सारे बंद करा दिए।
जी
अभी आप कह रहे थे फ्रूट्स लेने चाहिए, तो क्या मुझे लेने चाहिए या नहीं?
जी। देखिए, सामान्य अवस्था में व्यक्ति को रोज फ्रूट्स वगैरह लेते रहना चाहिए, पर जब डायबिटीज का व्यक्ति है तो हम उसको सबसे पहले कहते हैं कि आपको आम है, चीकू, बनाना, ग्रेप्स, इन चीज़ों को बंद रखना चाहिए। आपके लिए सबसे बढ़िया फ्रूट है गुआवा, जिसको अपन अमरूद बोलते हैं। अमरूद आपके लिए बहुत अच्छा है, उसका प्रयोग कर सकते हैं आप। पपैया का सेवन कर सकते हैं, कीवी का उपयोग कर सकते हैं। तो हर एक व्याधि के लिए कुछ फ्रूट्स जो है वो रिस्ट्रिक्टेड है। तो आप डाइट के द्वारा भी, लाइफ स्टाइल के द्वारा भी, मॉर्निंग वॉक करके और इन अमरूद आदि का प्रयोग अगर करें।
मैं रागी की रोटी भी लेती हूँ मैं, जौ चावल की गेहूँ तो बिल्कुल नहीं ले रही मैं एक साल से, लेकिन फिर मेरा अप डाउन हो जाता है।
बिल्कुल जी जी।
और मुझे एक आयुर्वेदिक डॉक्टर ने अश्वगंधा बोला है, क्या मैं वो ले सकती हूँ?
देखिए, ये तो और भी उन्होंने जो साइन सिम्टम्स देखे होंगे उस मान से मेडिसिन एडवाइस की होगी, तो उसके लिए तो आप चिकित्सालय में आ सकते हैं। फरीदाबाद के पास में All India Institute of Ayurveda है बदरपुर में, आप वहां के दिखा सकते हैं। तो मेडिसिन का तो वो हो गया, लेकिन आप थोड़ा डाइट और लाइफ स्टाइल पे ध्यान रखिए। मॉर्निंग में थोड़ा मॉर्निंग वॉक करिए, थोड़ा एक्सरसाइज करिए, रात को टाइम पे सोने की कोशिश करिए।
हाँ सर, तो जिम जाती हूँ सर, जिम जिम जाती हूँ मैं सर, एक घंटे जिम में स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करती हूँ सर, और अपना कार्डियो भी करती हूँ सर।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी डॉक्टर साहब बता रहे हैं।
और लंच और डिनर का टाइम फिक्स कर लीजिए कि लंच जो है दोपहर में जब भी करते हैं रोज का टाइम फिक्स, और रात को डिनर सूर्यास्त के टाइम तक अगर आप कर लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
जी हम्म
अगर ज्यादा लेट नाइट करते हैं तो भी उसका डाइजेशन ठीक नहीं होता है, तो इनका ध्यान रखें और एक बार चिकित्सक को बता दें।
जी बहुत बहुत धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। और डॉक्टर साहब ये एक हमारे पास प्रश्न आया है, पुरुषोत्तम पाटिल जी ने लिखा है जलगांव महाराष्ट्र से कि कॉन्स्टिपेशन और हेमोरॉइड्स, इसके लिए भी आ, कुछ है क्या आयुर्वेद में किया जा सकता है?
जी आ, बिल्कुल, कॉन्स्टिपेशन अगर कंटिन्यू रहता है तो पाइल्स की प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म
तो इसलिए मेरा इनको यही कहना है कि थोड़ा सा ध्यान रखें कि कॉन्स्टिपेशन नहीं हो, और कॉन्स्टिपेशन नहीं हो उसके लिए अपने पास बहुत सारे उपाय हैं। जैसे रात को सोते टाइम थोड़ा सा दूध में मुनक्का उबाल करके और उसको ले लिया तो भी कॉन्स्टिपेशन नहीं रहता है।
हम्म
फ्रूट्स में पपीता का अगर अपन प्रयोग करते हैं तो वो भी कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देती है। जितने भी रेशे वाले फ्रूट्स हैं वो इसके लिए बहुत अच्छे हैं। एक तो डीप फ्राई की हुई चीजें, मैदे की चीजें जो कॉन्स्टिपेशन करती है, जो चीजें वात को बढ़ाती ऐसे आहार को थोड़ा सा अवॉइड करें। तो वात को बढ़ाने वाली चीजें, ये सब मसाले वाली चीजें, बहुत ज्यादा स्पाइसी चीजें पाइल्स में बड़ी दिक्कत देती है कि अभी तो केवल वो है, उसके बाद ब्लीडिंग भी होने लग जाती है। तो कॉन्स्टिपेशन का ध्यान रखें, डाइट में ध्यान रखें और आप चिकित्सक की सलाह लें तो हेमोराइड से बिल्कुल आपको जो है लाभ मिलेगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसमें तो आयुर्वेद में बहुत अच्छी टेक्निक है जिसको हम कहते हैं क्षारसूत्र पद्धति।
अच्छा।
और क्षारसूत्र पद्धति से किसी भी प्रकार का पाइल्स या फिस्टुला है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो मेरा इनको कहना है कि आप चिकित्सक की परामर्श जरूर लें और उसमें अगर क्षारसूत्र के प्रयोग की जरूरत है तो वो भी किया जाएगा। और कॉन्स्टिपेशन का ध्यान रखें, बिल्कुल कॉन्स्टिपेशन नहीं हो उसके लिए डाइट को पूरा अच्छे से लेते रहें।
जी, और एक श्रोता और वेट कर रहे हैं और शायद ये हमारा आखिरी ही फोन पर सवाल हो पाएगा और मैसेजेस भी हैं, समय कम है। चलिए आपको ले लेते हैं हम। हेलो।
गुड आफ्टरनून मैम.
जी जी, अपना नाम बताएं और जल्दी से प्रश्न कर लें।
जी, मैं मुजफ्फरनगर से सना बात कर रही हूँ।
जी जी सना जी, प्रश्न कर लें।
डॉक्टर साहब को भी गुड आफ्टरनून।
जी, गुड आफ्टरनून।
जी मैम, मैं ये जानना चाहती हूँ, जैसे मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह ले लेती हूँ ना तो फेस पे पिंपल्स हो जाते हैं। हेयर डैंड्रफ के लिए भी कुछ बताएं। और मैम एक ना मेरी आईलिड्स बहुत झड़ रही हैं, तो इसका क्या रीज़न है?
जी
तो आपका पहला प्रश्न जो था ड्राई फ्रूट्स का, देखिए ड्राई फ्रूट्स उष्ण प्रकृति के रहते हैं। अगर बादाम भी आपने थोड़ी सी ज्यादा क्वांटिटी में ले लिया तो मुंह पे पिंपल्स आ ही जाएंगे। इवन यहाँ तक कि आम का जो सीजन रहता है उस सीजन में थोड़ा सा आम आप ज्यादा क्वांटिटी में ले लिए तो भी इस प्रकार का हो जाएगा। तो सबसे पहले क्वांटिटी का ध्यान रखिए। और दूसरा, ड्राई फ्रूट को अगर लेना है जिससे कि इस प्रकार का लक्षण नहीं मिले तो बादाम है, इसको रात को आप गला लीजिए और गलाने के बाद सुबह लेंगे तो उसका जो स्वभाव है उष्ण, वो उतना ज्यादा आपको किसी प्रकार का ये लक्षण उत्पन्न नहीं होंगे। तो ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी का ध्यान रखिए। इसके साथ में आप चाहें तो अंजीर ले सकते हैं, मुनक्का ले सकते हैं। तो ये एक दूसरे के साथ में लेने से उनका जो उष्ण प्रभाव है वो कम हो जाता है, तो इसका आप ध्यान रखें।
जी जी।
आ, दूसरा आपका जो क्वेश्चन था, तो डेंड्रफ के कारण भी हेयर लॉस होता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि डेंड्रफ नहीं होने दें और उसके लिए कई प्रकार के प्रयोग बता रखें।
हाँ, हम्म,
आप आंवले के द्वारा सिर धो सकते हैं, दही में आंवला मिक्स करके सिर धो सकते हैं, पर सप्ताह में एक दिन। दूसरा इसमें एक मेन रहता है कि आपकी स्किन किस टाइप की है। अगर ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन है, तो उसके मान से एक डिफरेंट डिफरेंट द्रव्य हैं। तो मेरा आपको एक ही सजेशन है, हाँ, तो मेरा आपको एक ही सजेशन है कि एक दिन पास के नियरेस्ट आयुर्वेदिक जो भी चिकित्सालय हो वहां पर चिकित्सक को बता दें और फिर वो जो आपको सजेस्ट करें उस द्रव्य से आप सिर अगर धोएंगे तो ये बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है।
जी, मेरी ऑयली स्किन है। डॉक्टर साहब यही बता दें कि आईलिड क्यों झड़ती हैं, इसका क्या रीज़न है?
चलिए, बहुत आईलिड्स का पूछ रहे हैं।
जी जी, तो ये एक प्रकार की स्किन की डिजीज है और ये स्किन डिजीज कई प्रकार के फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है। तो इसलिए एक बार आप आकर के दिखा दें और देखने पर जो सिम्टम्स मिल रहे हैं उसके आधार पर आपके लिए ट्रीटमेंट करेंगे तो इससे बिल्कुल आपको जो है लाभ मिलेगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत सारे श्रोताओं का भी प्रश्न आ चुके हैं, कईयों के शामिल हो गए हैं और डॉक्टर साहब ने काफी विस्तार से बताया है, तो कहीं ना कहीं सबको अपने प्रश्नों के जवाब मिल रहे हैं। तो ये बताइए चलते चलते क्या मेजर आप आज टिप्स देना चाहेंगे?
जी, मैं सबको कहना चाहूंगा कि आहार, निद्रा और व्यायाम, डेली एक्सरसाइज करें, नींद प्रॉपर लें, मतलब रात को टाइम पर सोना, सुबह समय पर उठना।
हम्म,
तो ये अगर नियम का पालन करेंगे और दूसरा डाइट का पूरा ध्यान रखें। हम क्या है कि जो चीज हमको पसंद है वो हर सीजन में ले लेते हैं, हर सीजन के मान से अलग अलग डाइट बता रखी है, तो सीजन के मान से डाइट लें, सीजन के मान से फ्रूट लें, डेली एक्सरसाइज करें, पर्याप्त मात्रा में नींद लें और व्यायाम अगर बराबर करते रहें, आपको कभी कोई बीमारी नहीं होगी। आयुर्वेद कहता है शक्यते अपि अन्न मात्रेण नरक कर्तुम निरामय, केवल डाइट के नियम का पालन करने से भी हम पूर्ण स्वस्थ रह सकते हैं। तो मेरी यही कामना है कि आप सब स्वस्थ रहें और मैं एक बार फिर से टीम को हार्दिक बधाई देना चाहूंगा, सफलतापूर्वक एक हजार एपिसोड जो आपने पूरे किए हैं Radio Doctor के, उसके लिए आप सभी बधाई के पात्र हैं।
thank you. बिल्कुल, और हमारे सभी श्रोता भी बधाई के पात्र हैं और सभी डॉक्टर्स बधाई के पात्र हैं, जिसके कारण ये सक्सेसफुल हो पा रहा है हमारा कार्यक्रम। और देखिए, हमारे श्रोता, दो तीन श्रोताओं ने ये लिखकर भेजा है कि ये कार्यक्रम हम दोबारा सुनना चाहते हैं। ये कुमार अजय ने लिखा है देवघर झारखंड से कि प्रतिदिन Radio Doctor को पॉडकास्ट में अगर डालकर आप भेजें। काफी लंबा मैसेज है कि हमें बहुत अच्छा कार्यक्रम लगता है पर हम सुन नहीं पाते हैं, कभी अधूरा सुन पाते हैं, तो हम कहाँ सुने। तो मैं बस बताना चाहूंगी, समय नहीं है, किसी और दिन जरूर बताऊंगी कि आप हमारे जो यूट्यूब चैनल है उस पर जा सकते हैं, कार्यक्रमों को दोबारा सुन सकते हैं। यूट्यूब का जो हमारा एड्रेस है वो Akashvani AIR है, उसको आप डालेंगे, वहां पर आप डॉक्टर का नाम डालें या आप सब्जेक्ट डालें तो आपको वो कार्यक्रम मिल सकता है। सारे तो नहीं मिलते हैं, पर जैसे जैसे हम कार्यक्रम डालेंगे आप सर्च करते रहिए, आपको कार्यक्रम मिलते रहेंगे। इसी तरह से जुड़े रहिए Radio Doctor के साथ और सुनते रहिए और अपने स्वास्थ्य लाभ करते रहिए। तो आज हमने बात की Ayurvedic Wellness Techniques पर। हमारे साथ हमारे स्पेशलिस्ट, हमारे एक्सपर्ट रहे प्रोफेसर Dr. Mahesh Vyas. आप डीन हैं अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान, All India Institute of Ayurveda, New Delhi में। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब कि यहाँ आए, समय निकाला, इतने सारे <laughs> लोगों की जो समस्याएं थी उनका समाधान आपने किया है, पर समस्याएं खत्म हुई नहीं है और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। तो हम आगे भी चाहेंगे कि आप इस कार्यक्रम में शामिल होते रहें, हमारे श्रोताओं का मार्गदर्शन करते रहें।
बिल्कुल जरूर, और आपकी भी पूरी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद और श्रोताओं को भी धन्यवाद। अब स्वीकार करें शालिनी मित्तल का भी नमस्कार।
अभी आप Akashvani दिल्ली से विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor सुन रहे थे। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।